अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दही बड़ों की रेसिपी। बहुत ही चटपटे से और बहुत ही जायकेदार, सॉफ्ट, मुलायम से और फटाफट बन जाने वाले दही बड़ों की रेसिपी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए देखिए मैंने ले ली 250 ग्राम के करीब ये उड़द की धुली हुई दाल। इसको होल नाइट सोक कर दिया था और फिर इसको छान के रख दिया था कुछ देर और अब इसको ग्राइंड कर लेंगे मिक्सी में। ये देखिए इतना ये ऐसे गल गई है कि हाथ से कट जा रही है। और इसमें अब जाएगा ये थोड़े से मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं चार पाँच और ये कुटी हुई काली मिर्च है, ये है ज़ीरा और चार पाँच हरी मिर्च और ये दो अदरक के टुकड़े। इन सबको भी हम साथ में दाल के ही पीसेंगे। इन सबको दाल में, क्योंकि उड़द की दाल थोड़ी सी बादी होती है तो इसलिए हम थोड़ा सा जिंजर गार्लिक भी डाल देते हैं और उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, चटपटा सा भी आता है ज़ीरे और काली मिर्च से। देखिए ऐसे पीसेंगे और ये विपिंग का होता है, विप करने का मेरी मिक्सी में एक, तो उससे मैं विप भी करती जा रही हूँ फटाफट। मतलब पहले ग्राइंड कर लें फिर विप कर लें। और देखिए कितनी अच्छी सी फूली फूली सी दाल हो रही है। ऐसे करके सारी दाल को हमें ग्राइंड कर लेना है और मसाले भी सारे पीस लेने हैं जो हमने लिए थे। तो देखिए कितनी अच्छी दाल अभी से इतना फ्लफ़ी सी लग रही है। अब इसमें कुछ मसाले और ऐड करेंगे, डालेंगे नमक हाफ़ टी स्पून के करीब और हाफ़ टी स्पून के करीब है कुटी हुई लाल मिर्च और ये काला नमक टू पिंच के करीब और ये है हींग वन पिंच। और फिर से एक बार इनको और फेंट लेंगे। देखिए दाल एकदम फेंटते फेंटते इसकी डबल क्वांटिटी हो गई है। बस हमें पाँच से दस मिनट इसको और अपने हाथों से फेंट लेना है और बाकी की इसकी फिटाई मिक्सी में भी हो चुकी है। चलिए तो अब इसको टेस्ट करते हैं कि ये फेल है कि पास है। इसकी सारी फिटाई अच्छे से हो गई है। तो एक ग्लास ले लिया, उसमें पानी भर लिया है। ये देखिए ये ऊपर इसके आ गया। दाल हमने डाली तो ये ऊपर तैर गई, तो इसका मतलब है कि दाल हमारी एकदम परफेक्ट फिट गई है। तो इसे आधा घंटा रेस्ट देंगे और अब अपनी दही तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए वन के जी के करीब हमारी ये होममेड ही दही है, घर पे जमाई हुई। तो इसमें मैंने डाल दिया हाफ के टीस्पून करीब सफ़ेद नमक, फिर ज़ीरा पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च और ये है शुगर वन टीस्पून और ज़ीरा मिर्चा पाउडर डाला था और सफ़ेद सफ़ेद नमक, काला नमक, ज़ीरा मिर्चा पाउडर, कुटी हुई मिर्च। तो आप ये मिर्चें और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं और इसको हल्का सा मीठा पंच देने के लिए मिलाया था हमने चीनी। और ये एक कप मैंने इसमें दूध ऐड कर दिया है रूम टेम्परेचर का। दूध मैंने क्यों डाला है मैं आगे आपको बताऊंगी। तो देखिए आधा घंटा हो गया था। तो चलिए हम फटाफट अपने बड़े फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए एक ट्रिक है मेरी, जिस तरह से मैं फ्राई करती हूँ, बड़ों को शेप देती हूँ। तो एक छन्नी हमको ले लेनी है स्टील की और उसको पानी में ऐसे डिप करना है और पानी पूरा झाड़ देना है। और फिर एक छोटा सा पोर्शन लेंगे दाल का और इस छन्नी पे ही इसको फ्लैट कर देंगे उंगली की सहायता से। और फिर इसमें एक छोटा सा होल बना देंगे अपनी फिंगर से ही। ये देखिए इतना गोल सा शेप अपना दे दिया है और धीरे से फिर कढ़ाई में आपको इसे छोड़ देना है। तो देखिए कितनी आसान सी टिप है। इससे बहुत ही फटाफट जल्दी जल्दी बस ये ध्यान रखना है जब भी इसमें दाल लग जाए, छन्नी में चिपकने लगे तो आप फिर से एक बार पानी लगा दें या पानी में डिप कर लें। और फिर उंगली को भी गीला करें और उसमें होल बनाएं और ऐसे ही सारे बड़े डालते जाएं। बस थोड़ी सी आपको केयरफुली रहना है कि पानी की छींटें आपको ना पड़े, मेक श्योर रहें कि छन्नी में पानी बिल्कुल भी ना रहे। एक दो बार आप छन्नी धुल लें और फिर उसको पोंछ के हल्का सा बस उंगली से ऐसे लगाएं कि टपकने वाला पानी ना रहे। तो देखिए एक साथ कितने आठ दस बड़े हमारे फ्राई हो गए हैं। और बड़ों को जो है फ्राई करें मीडियम ही फ्लेम पे। पहले एक बार तेल अच्छे से जब हो जाए, और यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल भी डाला है, दोनों ऑयल मिक्स करे हैं। ये देखिए मैंने छन्नी अब धुल ली थी क्योंकि एक दो एक बार डाला था तो गंदी हो गई थी। और हल्की सी फिर ऐसे डिप किया है और सब कुछ पानी इसका झटक दिया। और जो बड़े हमारे तल गए हैं उसको हमने एक बाउल में पानी ले लिया। ये सिंपल पानी है, इसमें कोई नमक कोई हींग वगैरह कुछ भी नहीं है, क्योंकि हमने मसाले अपने सारे दाल में डाले हैं और दही में डाले हैं। तो ये एक तरह से इंस्टेंट बड़े होते हैं, आप तुरंत पीसें तुरंत फेंटें और बिना कोई हरी चटनी की तैयारी के चटपटा सा बना लें। देखिए कितने कितने ईज़िली जा रहे हैं। तो थोड़े से हमने गोल वाले भी मैंने फ्राई कर लिए हैं। तो इस तरह से हमारे सारे बड़े फ्राई हो गए हैं। तो चलिए अब फटाफट इसको असेंबल करते हैं। जिस बर्तन में हमें रखना है उस बर्तन में पहले हम दही डाल देंगे थोड़ा उसके सरफेस पे।
और फिर उसमें बड़े रख देंगे अपने पानी में से निकाल के गार गार के। तो दूध मैंने इसलिए डाला है कि दही जब हमारी हो जाती है, बन जाती है तो फिर उसमें गर्मी का दिन है क्योंकि तो उसमें खट्टा होने का प्रोसेस शुरू हो जाता है। लेकिन जब हम इसमें मिल्क ऐड करते हैं तो फिर वो दही बनने का फिर से प्रोसेस स्टार्ट रहता है। तो ऐसे हमारी दही बिल्कुल भी खट्टी नहीं होती है। तो इसलिए जब भी आप दही गर्मी के दिनों में खासकर दही में अगर आप दूध ऐड कर देंगे, बॉयल दूध रूम टेम्परेचर वाला, ये भी नहीं कोई गुनगुना इस तरह से, तो फिर आपकी दही खट्टी नहीं होती है। तो ये ट्रिक आप ज़रूर अपनाएँ। और साइड साइड में देखिए हमने गोल वाले अपने बड़े रख दिए हैं। और फिर इनके ऊपर फिर से डाल देंगे दही। और जो बाकी आपके बड़े हैं उसको आप सेव कर लें नेक्स्ट टाइम यूज़ करने के लिए। इसको आप 10 से 15 दिन आराम से इसको रख के अपना यूज़ कर सकते हैं। जब भी आपको इस्तेमाल करना हो तब आप पानी थोड़ा गुनगुना करें, बड़े में पानी में डिप करें 10-15 मिनट, फिर ऐसे दही में आप उसको कर दें। तो चूँकि ये चटपटी सी बहुत दही रहती है, इसमें ऊपर से कुछ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप चाहें तो ऐसे ही खा लें। लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा ज़ीरा मिर्चा पाउडर मैंने इसमें डाल दिया है और अब मैं डाल रही हूँ इसमें खट्टी मीठी चटनी, क्योंकि चटपटे तो वैसे ही हैं, तो इसमें ये इमली की चटनी, इमली और गुड़ की चटनी हम मिला देंगे। तो देखिए कितने शानदार से दही बड़े तैयार हो गए हैं। इसको फ्रिज में रख दिया था एक दो घंटे और अब देखिए सर्व कर रहे हैं तो दही भी कितनी अच्छी सी है, बिल्कुल दही खट्टी नहीं हुई थी। आप ऊपर से और चटनी डाल के और या थोड़ा मसाला, वैसे मसाले डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती इसमें। तो आपको रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। फिर मिलूँगी अपनी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।